दोस्तों ये है Stella कंपनी का S A two thousand electric scooter lead acid battery के साथ, जो एक लो स्पीड वाला मॉडल है। प्राइस की बात करें तो लेड एसिड में इसकी ऑन रोड कीमत है चौंसठ हज़ार रुपये और लिथियम आयन बैटरी में इस स्कूटर की ऑन रोड कीमत है छिहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। इसमें आपको क्या क्या माइलेज और रेंज मिलती है, features क्या हैं, जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले फ्रंट लुक की बात करें तो यहाँ पर आपको डुअल टोन कलर के साथ इसका वाइजर मिलता है और यहाँ पर आपको हेलोजन टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं दस वाट के हेलोजन बल्ब के साथ। एप्रन के ऊपर आपको Stella की ब्रांडिंग मिल जाती है, डुअल टोन यहाँ पर आपको बॉडी कलर मिलता है। स्प्लिट एल ई डी हेडलाइट का यहाँ पर आपको सेटअप मिल जाता है। साइड में आपको एल ई डी डी आर एल मिल जाते हैं। स्प्लिट एल ई डी हेडलाइट का यहाँ पर सेटअप दिया गया है लो बीम और हाई बीम के साथ। नीचे की साइड में आपको दो छोटे से पायलट लैंप मिल जाते हैं एल ई डी के और यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिलती है। टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक टाइप के फ्रंट में सस्पेंशन दिए गए, Stella की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसमें आपको एक सौ अस्सी एम एम के आसपास यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है, जो कि कॉम्बी ब्रेकिंग के तौर पर काम करती है। फ्रंट में आपको तीन डबल जीरो दस के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं दस इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील के साथ। साइड प्रोफाइल की बात करें तो ये देखने में काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी और काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश लगता है। इसके लोडिंग कैपेसिटी की बात करें तो इस स्कूटर में आपको एक सौ पचास के जी की लोडिंग क्षमता मिल जाती है और यहाँ पर आपको फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है, जिसमें आपको बैटरी की परसेंटेज, यहाँ पर आपको बैटरी के वोल्टेज, यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, यहाँ पर आपको रेडी और तीन यहाँ पर आपको राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं जो कि गियर के तौर पर काम करते हैं। इसके साथ ही लेफ्ट हैंड बार में यहाँ पर आपको अपर डिपर और यहाँ पर आपको ब्रेक का लीवर मिलता है लेफ्ट हैंड वाला, यहाँ पर आपको हॉर्न का स्विच और नीचे आपको इंडिकेटर का स्विच मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में आपको मेन हेडलाइट का स्विच मिल जाता है। स्पीड के लिए इस स्कूटर में तीन मोड्स दिए गए हैं, जिसमें लो मोड, मीडियम मोड और हाई मोड को शामिल किया गया। सबसे पहले मैं आपको लो मोड में स्पीड टेस्ट कराता हूँ तो इसमें आपको इक्कीस की स्पीड मिल जाती है। मीडियम दूसरे मोड में आपको अट्ठाईस की स्पीड मिल जाती है और तीसरे मोड में आपको लगभग पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की top speed मिल जाती है। अगर आपको बैठकर चलाएंगे तो लगभग आपको तीस से बत्तीस की स्पीड आराम से मिल जाएगी। नीचे की साइड में एक पार्किंग का बटन दिया गया है, इसको प्रेस करके आप स्कूटर को चला सकते हैं। यहाँ पर आपको रिवर्स वाला भी यहाँ पर आपको बटन मिल जाता है, इसको प्रेस करके अगर आप इसमें एक्सीलेटर देते हैं तो इसका जो पीछे वाला टायर है वो पीछे की तरफ उल्टा घूमने लगता है, जिससे स्कूटर को चलाते समय आपको उतरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर आपको की पॉइंट मिलता है, यहीं से आप इसके बूट को आसानी से ओपन कर पाएंगे। इसमें आपको कुछ इस तरह की की मिलती है। इसमें लॉक और अनलॉक करने का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। साथ में आपको एंटी थेफ्ट अलार्म और यहाँ पर आपको कैरी हुक, यहाँ पर आपको यू एस बी मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट मिल जाता है, जिसमें डेटा केबल लगाकर आप अपने मोबाइल को इसी यूटिलिटी बॉक्स के अंदर रखकर आसानी से सेफ तरीके से आसानी से यहाँ पर चार्ज कर पाएंगे, जो एक अच्छा ऑप्शन इस स्कूटर में दिया गया। लेग स्पेस एरिया की बात करें तो काफ़ी यहाँ पर आपको चौड़ा लेग स्पेस एरिया यहाँ पर आपको मिल जाता है। काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको हाई ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है।
सीट के नीचे में यहाँ पर आपको इसकी लेड एसिड बैटरी को चार्ज करने के लिए यहाँ पर आपको चार्जिंग की सॉकेट मिल जाती है। यहाँ पर आपको नॉन एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिलते हैं और यहाँ पर आपको एस ए टू थाउजेंड की ब्रांडिंग और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको व्हील कवर मिलते हैं। इसके साथ यहाँ पर आपको टायर हगर, रियर में भी आपको नब्बे सौ दस का यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। दो सौ पचास वाट की यहाँ पर आपको B L D C motor मिलती है जो कि वाटर प्रूफ नहीं है और रियर में आपको कॉइल स्प्रिंग टाइप के सस्पेंशन दिए गए हैं। बैटरी की बात करें तो इस स्कूटर में जो है वो अड़तालीस वोल्ट की लीड एसिड की बैटरी दी गई है, जिसमें चार पैक दिए गए हैं। बारह बारह वोल्ट की चार बैटरी छोटी सी दी गई है। बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पर आपको साइड व्यू मिरर मिलते हैं। इसके साथ यहाँ पर आपको टूल किट मिल जाती है रिंच और पेचकस के साथ। यहाँ पर आपको वारंटी का, इसके साथ यहाँ पर आपको एक चार्जर का भी ऑप्शन दिया गया। कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको सीट अंडर स्टोरेज मिल जाता है। यहाँ पर आपको एम सी बी का अंदर में स्विच दिया गया है। ये है दोस्तों इसकी लेड एसिड बैटरी को चार्ज करने का चार्जर, जो कि पाँच से छः घंटे में इसकी बैटरी को फुल चार्ज कर देता है और लिथियम आयन की जो बैटरी है वो इससे तीन से चार घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। इसके साथ ही यहाँ से आप इसकी चार्जिंग की सॉकेट को आसानी से लगा पाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ से इसको लगा कर दिखा देता हूँ, जिसमें तीन पिन होती हैं और तीनों पिनों को आप मैच करके इसको अंदर घुसाकर आसानी से लगा सकते हैं। इसके सीट कंफर्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट मिल जाती है। प्लेन के लिए यहाँ पर आपको बैक रेस्ट मिल जाता है, जिसमें थोड़ा बहुत कुशनिंग का इस्तेमाल किया गया है। पीछे में आपको थोड़ा सा क्रोम की गार्निशिंग मिल जाती है। यहाँ पर आपको ग्रेवरेल मिलता है और यहाँ पर आपको हेलोजन टेल लाइट मिल जाती है। दोनों तरफ आपको एल ई डी इंडिकेटर मिल जाते हैं। नीचे आपको नंबर प्लेट के लिए भी एक लाइट का भी ऑप्शन दिया गया है। माइलेज और रेंज की बात करें तो फुल चार्ज होने के बाद इस स्कूटर में आपको पैंसठ से सत्तर की माइलेज और रेंज मिलती है फुल चार्ज होने पर। यहाँ पर आपको लेडी पिलियन फुटरेस्ट मिल जाता है, व्हील कवर मिल जाते हैं डुअल टोन कलर के साथ, साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिया गया है। तो अब बात करें इसकी वारंटी के बारे में तो इस स्कूटर की मोटर, बैटरी, कंट्रोलर और चार्जर पर आपको एक साल की वारंटी मिलती है। ये ऑन रोड कीमत और वारंटी की जानकारी मैंने आपको बताई है new D B enterprises, new post office road, Dumdum cantonment, Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.